हो चुका है आगाज रन का, युग बदलने की तैयारी और जीत उसी का होगा जिसका संघर्ष जारी। जी हाँ दोस्तों, युद्ध का आगाज हो चुका है, रण का आगाज हो चुका है, आप लोगों का बोर्ड एग्जाम सामने आ चुका है। जी हाँ, बोर्ड एग्जाम की तैयारी में जुट जाइए और बिल्कुल युद्ध में फतेह हासिल करना है, जीत हासिल करना है तो इस वीडियो को देखिए। दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले मैथ का बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, सारा चीज को समझेंगे। अगर आप मैथ नाइन्थ क्लास में नहीं भी पढ़े हो ना तो भी इस वीडियो को देख करके समझ जाओगे, समझ रहे हो, हर एक चीज को, कॉन्सेप्ट को क्लियर करेंगे। देखिए रटना नहीं है, समझना है, क्योंकि समझने के बाद हमको फोड़ना है सीधा बोर्ड एग्जाम में, समझ रहे हो। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को शुरू करते हैं। जिस प्रकार टेंथ वाले आप फोड़े हैं, आप लोग भी फोड़ोगे, बिल्कुल ये मेरा वादा है। बस बने रहो मेरे साथ, मेहनत करो मेरे साथ। चलिए आगे बढ़ते हैं चैनल पर। दोस्तों जितने सारे पहली बार आए हो ना, प्लीज Subscribe कर लेना, क्योंकि Subscribe करोगे तो मेरा मोटिवेशन बढ़ता है और मैं आप लोगों के लिए अच्छे अच्छे और भी अच्छे अच्छे वीडियो बनाऊंगा। चलिए पहला सवाल क्या है, देखिए निम्नलिखित में अपरिमेय संख्या कौन है। देखिए अपरिमेय संख्या वो होता है जो p बटा q के रूप में नहीं होता है। सर p बटा q क्या होता है, जैसे तीन बटा दो है, ये p बटा q के रूप में है तो ये परिमेय संख्या हो गया, अपरिमेय संख्या नहीं होगा, ये परिमेय संख्या होगा। अगर कोई ऐसी संख्या जो इस रूप में नहीं रहता है, मान लो ऐसा कोई है two point three six three four five four six nine one two, मतलब ऐसा आता रहेगा, अब नहीं पता आगे क्या आ रहा है, मतलब इसको आप कभी बटा के रूप में नहीं रख सकते हो। जब दशमलव प्रसार इस प्रकार रहेगा ना तो इस प्रकार कभी भी ये संख्या p बटा q के रूप में नहीं होगा, इसलिए आपका परिमेय संख्या नहीं होगा, अपरिमेय संख्या होगा, समझ रहे हो। चलिए ऑप्शंस देखते हैं। ये परिमेय संख्या होगा, क्यों? क्योंकि तीन को तीन बटा एक ही तो होता है, एक बटा तीन बटा में है तो परिमेय संख्या हो जाएगा। रूट थ्री भाई साहब यहाँ पर परिमेय संख्या नहीं होगा क्योंकि ये रूट के अंदर में है, ठीक है। सुन लो मेरी एक बात को ध्यान से, अगर रूट के अंदर में ऐसी संख्या दिया हुआ है जिसका वर्गमूल पूरा पूरी नहीं निकलता है तो वो परिमेय संख्या नहीं होगी, वो अपरिमेय संख्या हो जाएगी। हाँ, अगर पूछता रूट नौ क्या है तो ये परिमेय संख्या होता, क्योंकि रूट नौ का तीन हो जाएगा, लेकिन इसका तो आप थोड़ी निकाल सकते हो, तो ये आपका परिमेय संख्या नहीं होगी, अपरिमेय संख्या होगी। और एक बात सुन लो, पाई भी दोस्तों यहाँ पर पाई भी क्या होता है, पाई भी अपरिमेय संख्या होती है। हाँ, बाईस बटा सात अगर बोलता तो आपका परिमेय संख्या होता है, लेकिन पाई का वैल्यू कितना था, थ्री पॉइंट वन फोर आता रहता, समथिंग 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 आता ही रहता। इसलिए दोस्तों यहाँ पर क्वेश्चन में थोड़ा सा ये देख लीजिएगा, लेकिन दोनों ये ऑप्शन दोस्तों आप लोगों को परिमेय संख्या होगा। एग्जाम में आएगा तो आपको नंबर मिलेगा, गलत बनाओ तो भी, लेकिन ऐसा एग्जाम में क्वेश्चन नहीं आएगा, कोई एक ऑप्शन आपका यहाँ से हटा देगा, समझ गए। चलिए बस चीजों को समझ के रखिए। अगला सवाल देखिए, चार बटे तीन का दशमलव प्रसार है, शांत है कि अनवसानी आवर्ती है कि अनवसानी अनावर्ती कि इनमें से कोई नहीं। तो इसको लोग भाग देके देख लेना, सबसे पहले भाग दोगे इसको तो क्या आएगा देखो, तीन एक कम तीन, फिर जाएगा एक है, पॉइंट देखो जीरो आ जाएगा, तीन त्रिखा नौ, फिर आ जाएगा एक, फिर पॉइंट दो दिया हुआ है तो जीरो आ जाएगा, मतलब अब ये वाला चीज रिपीट होता रहेगा, दस दस आता रहेगा, मतलब one point three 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 आता रहेगा। तो क्या हो रहा है देखो, शांत नहीं है ये, शांत होता तो पॉइंट वो रुक जाता, जैसे टू पॉइंट फाइव होता ये शांत हो गया, रुक गया। यहाँ क्या one point three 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 आता ही रह रहा है, तो क्या होगा ये, ये दोस्तों होगा पुनरावृत्ति, जी हाँ, या फिर कह सकते हैं अनुवसानी आवर्ती।
तो ये हो जाए ऑप्शन नंबर बी, अनुवसानी। इसको प्रकार जो दशमलव प्रसार होता है उसको बोलते हैं अनुवसानी आवर्ती। तो सर अनुवसानी अनावर्ती क्या होता है? शांत तो आप बता दिए, पॉइंट वाला रुक जाएगा, जैसे 2.5 हो गया, 3.7 हो गया, ये सब क्या शांत है। आसान अनुवसानी आवर्ती भी बोल दिए, जो आवर्ती बार बार रिपीट होगा वो उसको आवर्ती। अनुवसानी अनावर्ती किसको बोलते हैं सर? तो पॉइंट जो भागा दोगे ना तो इस प्रकार से आएगा, 3 6 2, मतलब आता रहेगा। आपको यहाँ रिपीटेड नहीं होगा, रिपीटेड होगा तो अनुवसानी आवर्ती हो जाएगा और रिपीटेड नहीं होगा तो अनुवसानी अनावर्ती होगा। समझ गए? अब इसको गुना करना है सिंपल सा, बहुत आसान है। क्या करना है देखो, इसका फॉर्मूला भी लिख सकते हो। हम लोग का एक फॉर्मूला होता है क्या सर, ए प्लस बी और इंटू ए माइनस बी का एक फॉर्मूला होता है। होता है कि नहीं होता है? हाँ सर होता है। इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, तो ए प्लस बी हो गया ये वाला, इसको ए मान लो, इसको बी मान लो, तो ये ए माइनस बी हो गया ये वाला, तो ए प्लस बी और ए माइनस बी गुना में है, तो ये फॉर्मूला बोले A plus B into A minus B का फॉर्मूला क्या होता है sir, A square minus B square होता है। ठीक है, A square minus B square का फॉर्मूला बोलो A plus B into minus B, या फिर उल्टा करके बोल दो कि A plus B into A minus B बराबर A square minus B square होता है। तो सिंपल सा इसको क्या लिखेंगे, ए स्क्वायर यानी थ्री का स्क्वायर माइनस बी स्क्वायर यानी कि रूट थ्री का स्क्वायर, बस तीन का स्क्वायर हो जाएगा नौ और रूट थ्री का स्क्वायर हो जाएगा थ्री, नौ में तीन गया तो छः आंसर हो जाएगा। समझे मेरी बात को? ऑप्शन नंबर जो है बी बिल्कुल परम सत्य उत्तर हो जाएगा। अगला सवाल दिया देखिए, सात के पावर में छः बटा पाँच बटा सात के पावर में एक बटा पाँच का मान क्या होगा, इसका मान निकालने बोला है। ठीक है, तो सात के पावर में छः, जब भी इस प्रकार रहेगा ना बटा में तो क्या करोगे, और अगर बेस सेम है, देखिए सात सात दोनों में है और पावर में कुछ भी है तो क्या करना, सीधा सीधे जब बटा में रहेगा ना तो उसको माइनस कर देना। क्या कर देना, माइनस छः बटा पाँच, छः सात के पावर में छः बटा पाँच माइनस एक बटा पाँच, इसको माइनस करोगे तो सात के पावर में क्या है, एलसीएम पाँच आ जाएगा और यहाँ छः माइनस एक हो जाएगा। सिंपल से पाँच का एलसीएम ले लो, पाँच एकम पाँच तो छः एकम छः, पाँच एकम पाँच तो एकम एक, एक ही होगा। तो छः में गया तो पाँच माइनस सात के पावर में होगा पाँच बटा में पाँच, ये काट देना एक बार में, यानी सात के पावर में हो गया एक, यानी आंसर हो गया सात, जो कि ऑप्शन नंबर एक है। क्या बात, अरे वाह गजब सर। चलो आगे बढ़ते हैं। देखो क्या है, बहुपद दिया हुआ है का घात होगा। सुन लो मेरी बात ध्यान से, कान खोल के आप सभी एक साथ। क्या होगा, घात मतलब होता है जो पावर में सबसे ज्यादा होता है। पावर मतलब सर माथा में, माथा मतलब सर अरे भाई ये जो है ना एक्स के पावर में पाँच माइनस एक्स के पावर में फोर प्लस थ्री, जो सबसे ज्यादा है घात वही होगा घात। सबसे ज्यादा क्या है, एक्स के पावर में पाँच, तो ये होगा आपका आंसर। ठीक है, अगर ये वाला चीज नहीं रहता, अगर ये वाला ठो नहीं रहता तो तब घात कितना होता, तब आपका घात फोर हो जाता। यहाँ पर देख सकते हो फोर है, समझ गया ना। तो इस प्रकार जो सबसे ज्यादा रहेगा पावर में, एक्स के पावर में, वाई के पावर में, जेड के पावर में, किसी के पावर में जो सबसे ज्यादा रहेगा वो होगा आपका घात। समझ गए हैं। अब शून्यक निकालने बोलेगा। देखिए हर एक प्रकार का सवाल, एक सवाल बाबू इससे फिक्स एग्जाम में, इसलिए मैं कहता हूँ मेरे साथ अगर एग्जाम तक आप तैयारी कर लेना मैथ में चालीस में चालीस कहीं नहीं जाएगा, मैं कर रहा हूँ ना, आप अगर मेरे साथ पढ़ते हो तो। तो बस देखो क्या आगे, पी एक्स बहुपद x to the power five minus x to the power four plus three का घात हो गया, पी एक्स बराबर टू एक्स प्लस वन का शून्य क्या है, तो देखो शून्य क्या आ जाए टू एक्स प्लस जब भी शून्य निकालने बोलेगा उतना बराबर जीरो पुट कर देना, टू एक्स प्लस वन बराबर जीरो, तो टू एक्स बराबर क्या हो जाएगा, तो इधर प्लस वन है ना, उधर जाके क्या हो जाएगा, उधर जाके माइनस वन हो जाएगा, तो माइनस वन हम लिख दिए, माइनस वन। अब एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये दो गुना में है तो उधर जाके बटा हो जाएगा, माइनस वन बाई टू आपका आंसर हो गया, minus one by two, option number D हो गया सही। बढ़ जाओ आगे, बहुपद में एक्स स्क्वायर का गुणांक है, क्या बोल रहा है, एक्स स्क्वायर का गुणांक, तो एक्स स्क्वायर के साथ गुना में क्या है वो चीज़ आंसर हो जाएगा। गुना में कुछ दिख रहा है सर, कुछ भी तो नहीं है, जब जिसका कोई नहीं होता उसका एक होता है, <laughs> समझ रहे हो, तो एक हो जाएगा, लेकिन माइनस में है ना सर एक्स स्क्वायर का आगे, तो माइनस एक आंसर कर दो, क्या दिक्कत है, माइनस एक आपका उत्तर हो गया। अगला सवाल है, x cube plus three x square plus three x plus one को एक्स प्लस वन से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। ये हो गया आपका पी एक्स, ये हो गया जी एक्स, तो पी एक्स को जी एक्स से भाग देने पर शेषफल ज्ञात कीजिए। तो जब भी शेषफल निकालने पर आप भाग देने मत लग जाना, ऑप्शन में आया है, ठीक है, तो क्या है ये ऑब्जेक्टिव है, आप भाग देने यहाँ बोला है, लेकिन आप उससे भी जल्दी कर सकते हो, भाग दोगे तो लेट हो जाएगा ना, तो क्या करोगे, एक्स प्लस जो वन लिखा हुआ है ना, जो छोटा वाला होगा एक्स प्लस वन को, मतलब जिससे भाग देने बोलेगा, तो एक्स प्लस वन बराबर क्या पुट कर देना, एक्स प्लस वन बराबर हम जीरो बैठा देंगे, तो एक्स बराबर हो जाएगा माइनस वन, एक्स बराबर माइनस वन हो गया। जो क्वेश्चन हमारा क्या दिया है, एक्स का क्यूब प्लस थ्री एक्स का स्क्वायर प्लस थ्री का एक्स और प्लस का वन, ये दिया हुआ। तो कैसे करेंगे इसको, एक्स का वैल्यू क्या आ गया, एक्स का वैल्यू माइनस वन, तो माइनस वन खाली बैठा दो, माइनस वन का क्यूब हो जाएगा प्लस थ्री हो जाएगा इंटू माइनस वन हो जाएगा प्लस थ्री हो जाएगा इंटू माइनस वन हो जाएगा और प्लस वन हो जाएगा। तो बस इसको आगे सॉल्व करो, क्या होगा, माइनस वन का क्यूब यानी कि माइनस वन होगा, प्लस माइनस से माइनस थ्री हो जाएगा, यहाँ भी प्लस माइनस से माइनस थ्री, यहाँ पर एक मिनट, यहाँ स्क्वायर था ना, हाँ स्क्वायर था, तो ये माइनस का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर वन हो जाएगा ना, तीन एकम तीन प्लस तीन हो जाएगा। चलिए इसको लिखते हैं हम आगे, आगे इसको लिखेंगे, कैसे लिखेंगे, तो माइनस वन का क्यूब वन हो गया, ठीक है, यहाँ पर माइनस वन का स्क्वायर था तो तीन एकम तीन हो जाएगा, और यहाँ पर प्लस माइनस माइनस थ्री हो जाएगा और प्लस वन हो जाएगा, ये तीन से तीन कटिंग, एक से एक कटिंग, आ गया आंसर जीरो। वाह, आप बन गए हीरो। चलो अब देखो ये क्या है, x square plus y square minus two x y minus plus two y z minus two z x बराबर है, इसको आपको गुणनखंड में तोड़ना है। तो देखो क्या है, एक्स स्क्वायर है प्लस वाई स्क्वायर है प्लस जेड स्क्वायर है। हमारा एक फॉर्मूला होता है a square plus b square plus c square plus two a b plus two b c plus two c a. यहाँ पर देखो यहाँ भी माइनस है, यहाँ भी माइनस है, मतलब प्लस ये वाला है, मतलब कह सकते हैं ये क्या है टू ए बी, ये बीच में टू होता है टू बी सी ना, a square plus b square plus c square plus two a b, मतलब ये ए बी है और इसमें सी है, तो ये क्या होगा बी सी हो जाएगा, मतलब प्लस है ना बी सी में, मतलब हम मान लेते हैं, जस्ट मान लेते हैं बी भी प्लस होगा और क्या होगा सी भी प्लस होगा, तो माइनस आपका क्या हो जाएगा माइनस ए हो जाएगा। तो या तो आप माइनस ए को माइनस माइनस मान लो, या फिर क्या करना है दोनों को माइनस मान सकते हो, ठीक है। देखो यहाँ पे माइनस है ना, बी सी, तो आपका बी में भी माइनस हो जाएगा, सी में भी माइनस हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि माइनस ए का लेके बनाओ तो भी आंसर आएगा, लेकिन अगर माइनस बी और सी लेके बनाओगे ना तो आपका ऑप्शन मैच हो जाएगा, समझ रहे हो। माइनस बी और सी है तो बी में माइनस होगा, सी में माइनस होगा, कैसे सर? तो एक्स का स्क्वायर रहेगा प्लस वाई की जगह पे ना माइनस वाई का स्क्वायर हो जाएगा, जेड की जगह पे ना माइनस जेड का स्क्वायर हो जाएगा। सर ऐसा क्यों कर रहे हो? क्योंकि देखो यहाँ पर हमको तोड़ना है, यहाँ माइनस यहाँ भी माइनस है, तो माइनस तो किसी में देना पड़ेगा ना, या तो ए में दो, बी में दो, सी में दो, जिसके अनुसार हम कैसे पता करें किस किसमें होगा। तो यहाँ देखो यहाँ पर हम लोग का क्या है, यहाँ पर प्लस वाला है ना, मतलब क्या होगा इसमें बी और सी में या तो आप दोनों में माइनस दे दो तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, जैसे टू बी में अगर माइनस बी दे दिए और यहाँ पर सी में माइनस सी दे दो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, टू बी सी हो जाएगा। या फिर क्या करो आप दोनों को प्लस रहने दो, ठीक है, और मतलब माइनस क्या करना पड़ेगा, तब ए में माइनस करना पड़ेगा, और ए में माइनस करोगे तो यहाँ भी आपका एक्स में माइनस करना पड़ेगा, लेकिन एक्स में माइनस कहीं भी ऑप्शन नहीं है, इसलिए मैंने ऐसे किया, ठीक है। तो बस वही चीज़ हो गया, एक्स का स्क्वायर माइनस वाई का होल स्क्वायर, सॉरी यहाँ प्लस करना, और प्लस माइनस जेड का होल स्क्वायर हो गया। अब प्लस टू ए बी, तो प्लस टू इंटू ए में क्या है एक्स है, इंटू बी में क्या है माइनस वाई है, हो गया। प्लस टू बी से तो टू बी में क्या है माइनस वाई है, और सी में क्या है, सी में है माइनस जेड, हो गया। और प्लस टू सी है तो टू हो गया, सी में हो गया माइनस जेड, और ए में क्या हो जाए, ए में हो जाएगा एक्स। बस कर दो, A square minus A square plus B square plus C square, minus किस में है बी में और सी में, तो ये फॉर्मूला किसका बैठ रहा है, ये फॉर्मूला बैठ रहा है ए माइनस बी सी, इसका फॉर्मूला बैठ रहा है, इसका होल स्क्वायर, होल स्क्वायर है तो बस वही वाला आंसर हो जाएगा, X square X minus Y minus Z का whole square, option number B हो गया जी। चलो आगे बढ़ो, इस प्रकार सवाल और बता दूंगा, ठीक है, एक दो रिवाइज करना और आसान हो जाएगा। चलो देखो, बोला है क्या कि x minus y five minus ten equal to zero है, तो A x plus B Y plus C में व्यक्त करने पर ए बी और सी का मान बोलने बोला आप लोग को, तो कैसे करोगे ए और बी और सी का मान? तो देखो कोई भी जो आपका रैखिक समीकरण होता है ना, ये होता है इस रूप में A x plus B Y plus C. इससे जब इसको आप कंपेयर करोगे तो देखो यहाँ क्या हो रहा है, यहाँ पर है x minus y by five और माइनस टेन बराबर जीरो, तो ए एक्स, ए एक्स ए में कुछ दिख रहा है, कुछ नहीं, तो ए कुछ नहीं होता है तो एक हो जाता है, चलो ए का मान हो गया। बी में, बी में कुछ दिख रहा है, देखो बी में माइनस है तो माइनस हो जाएगा पहले, क्योंकि हम लोग, हम लोग का जो इक्वेशन होता है किसमें प्लस के रूप में होता है ना, लेकिन माइनस तो माइनस हो गया। और क्या वाई तो है लेकिन बटा में पाँच है ना, तो एक बटा पाँच हो जाएगा, माइनस एक बटा पाँच हो गया। और सी का मान क्या हो गया, माइनस दस हो गया, तो बस हो गया ए का मान एक, बी का माइनस माइनस एक बटा पाँच और सी का मान दस, तो एक माइनस एक बटा पाँच और सी का दस, एक और माइनस एक बटा पाँच सी का दस, ये हो गया ऑप्शन नंबर क्या माइनस दस है ना, तो माइनस दस ऑप्शन डी हो जाएगा, और सी का मान माइनस दस तो ऑप्शन नंबर डी हो गया, ये वाला आपका सही उत्तर, ए का मान एक, बी का मान माइनस बटा पाँच, सी का मान दस। समझ गए, बस इसी प्रकार से आपको करना है, समझ गए। तो ये दस सवाल था दोस्तों, अगर आप लोग अच्छा लगा है तो दबा के दबा के दबा के हर एक जगह पे शेयर कीजिए, ठीक है, हर एक दोस्तों को शेयर कीजिए, 9th का जितना विद्यार्थी है सभी को बुलाइए, आपको लोग लाइव टेस्ट शुरू होने वाला है, अगर आप लोग चाहते हो तो प्लीज़ कमेंट करना, और सभी दोस्तों को वो कमेंट करके बोलना कि हाँ, बोलना कि हाँ सर कमेंट करो, यहाँ भैया कमेंट कर दो सर के चैनल पे जाके, ताकि सर भी लाइव क्लास शुरू कर दे क्लास 9th का जल्दी से। तो सभी को शेयर कर देना ताकि सभी को इसका लाभ मिले, ठीक है। और बाकी सारा वीडियोस अपलोड होता रहेगा। मेहनत करो एग्जाम में, एग्जाम में बिल्कुल धमाका मचाओगे। बस मेरे साथ बने रहो, हर एक चीज़ बिल्कुल फाड़ के आओगे। चलो love you all, thank you all of you. अभी इतना ही, फिर नेक्स्ट वीडियो में जल्द मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।